पंजाब में दो हज़ार बाईस की जंग अभी से शुरू हो चुकी है। मिशन दो हज़ार बाईस को लेकर प्रदेश में सभी सियासी दलों ने कमर कस ली। स्थानीय निकाय चुनाव के नतीजों से जहां कांग्रेस गदगद है, वहीं वापसी की हुंकार भर रही, तो वहीं विरोधी पार्टियां भी दो हज़ार बाईस में अपनी अपनी जीत का दावा कर रही हैं।
पंजाब में हाल ही में स्थानीय निकाय चुनाव खत्म हुए हैं। स्थानीय निकाय चुनाव के साथ ही पंजाब में ग्राउंड पर दो हज़ार बाईस की जंग का आगाज अभी से हो गया है। कांग्रेस जहां मिशन रिपीट पर लगी हुई है, तो वहीं Shiromani Akali Dal सत्ता वापसी के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। प्रदेश की मुख्य विपक्षी पार्टी Aam Aadmi Party खुद को पंजाब में विकल्प के तौर पर दावा कर रही है कि पंजाब में रवायती पार्टियों से जनता का भरोसा उठ गया है और इस बार Aam Aadmi Party की सरकार बनेगी। स्थानीय निकाय चुनाव की बात करें तो पंजाब में आठ नगर निगमों और एक सौ नौ नगर परिषद, नगर पंचायतों के लिए हुए चुनाव में कांग्रेस की बम्पर जीत हुई है। कांग्रेस इस जीत को मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की सोच की जीत बता रही है और दो हज़ार सत्रह से भी ज्यादा मजबूती के साथ दो हज़ार बाईस में रिपीट की हुंकार भर रही है। विरोधियों के भी अपने अपने दावे हैं। Aam Aadmi Party कांग्रेस की जीत को धक्केशाही की जीत करार देकर दो हज़ार बाईस में Aam Aadmi Party की सरकार आने का दावा कर रही है। दो हज़ार सत्रह में सत्ता से बाहर होकर पंजाब में तीसरे पायदान पर पहुंची Shiromani Akali Dal भी कांग्रेस पर निकाय चुनाव में सरकारी तंत्र का इस्तेमाल कर जीत हासिल करने का आरोप लगा रही है। अकाली दल के मुताबिक पंजाब का विकास ठप है और दो हज़ार बाईस में Shiromani Akali Dal की सरकार बनने का दावा किया जा रहा है। सभी राजनीतिक दलों के अपने अपने दावे हैं। मिशन दो हज़ार बाईस को लेकर आरोप प्रत्यारोप है। कांग्रेस ने भले ही निकाय चुनाव में जीत हासिल की हो, लेकिन मिशन दो हज़ार बाईस उसे इतना भी आसान नहीं है। अगले चुनाव से पहले दो हज़ार सत्रह में किए वायदे, पार्टी के कई बड़े नेताओं की नाराजगी से उसे निपटना होगा। Aam Aadmi Party को पंजाब में संगठन को मजबूत करना किसी चुनौती से कम नहीं है। उसके अलावा Shiromani Akali Dal दस सालों के बाद बीजेपी से अलग होकर चुनाव लड़ेगा। News desk report, India news.